हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Indian Tech Studio में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Instagram kaise chalate hain, how to use Instagram, इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। और दोस्तों यदि आप इंस्टाग्राम पे नए हो और आपको इंस्टाग्राम चलाना नहीं आता है और आप चाहते हैं इंस्टाग्राम चलाना सीखना, इंस्टाग्राम कैसे यूज़ करें, कैसे चलाए, तो फिर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को शुरू से लेकर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया सो गाइस वीडियो को लाइक करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है और इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, और दोस्तों अब आपको मैं Instagram chalana सिखाऊंगा, इंस्टाग्राम कैसे यूज़ करें, कैसे चलाए। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखेगा और अच्छे से समझिएगा, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें सबसे पहला ऑप्शन मिल जाएगा your story का, ऊपर कॉर्नर में लेफ्ट साइड में, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर your story का ऑप्शन है। यहाँ से दोस्तों आप अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल सकते हो, स्टोरी पोस्ट कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, आपको your story वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। आप लोग देख सकते हो मेरे मोबाइल की गैलरी ओपन हो चुकी है। और दोस्तों आपके मोबाइल में जितने भी फ़ोटोज़ वीडियोस होंगे सभी दोस्तों यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। और आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा कैमरे का, आप देख सकते हो यहाँ पर कैमरे वाला ऑप्शन है। तो दोस्तों आप यहाँ से कोई भी फ़ोटो वीडियो क्लिक करके रिकॉर्ड करके उसे आप अपनी स्टोरी में पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों अगर आपको अपनी गैलरी से कोई भी फ़ोटो स्टोरी में लगाना है तो दोस्तों यहाँ से आपको कोई भी फ़ोटो वीडियो सेलेक्ट करना है। फ़ोटो सेलेक्ट या वीडियो सेलेक्ट करने के बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आपको अपनी स्टोरी में म्यूजिक ऐड करना है, म्यूजिक लगाना है, तो आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर, यहाँ पर देख सकते हो ये म्यूजिक का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी सारे सॉन्ग्स मिल जाएंगे जिन्हें आप अपनी स्टोरी में लगा सकते हो, ठीक है। सॉन्ग कैसे आपको ऐड करना है, आपको सॉन्ग पे क्लिक करना है एंड दोस्तों आपको डन का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और दोस्तों सॉन्ग ऐड हो जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पर मैं बैक आ चुका हूँ। फिर आपको इसमें यहाँ पर दोस्तों इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आप अपनी स्टोरी में इफेक्ट लगा सकते हो। यहाँ पर देखें दोस्तों काफ़ी सारे इफेक्ट आपको इस तरह से यहाँ पर मिल जाएंगे। जो भी इफेक्ट आपको अच्छा लगे उस इफेक्ट को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर इस वाले इफेक्ट को ऐड कर लिया है, ठीक है। इफेक्ट ऐड करने के बाद आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
फिर दोस्तों आपको इसमें यहाँ पर स्टिकर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे आप यहाँ से स्टोरी में लोकेशन ऐड कर सकते हो, अपने दोस्तों को मेंशन कर सकते हो, ऐड यूवर्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से भी और कुछ भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पर क्वेश्चंस का ऑप्शन है और यहाँ पर देखिए जी I F add कर सकते हो, अवतार ऐड कर सकते हो, स्टोरी में म्यूजिक सॉन्ग लगा सकते हैं, फूल का ऑप्शन है और यहाँ पर देखिए ये वाला स्टिकर है और लिंक भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सारे ऑप्शन है इसी तरीके से, ठीक है। अब दोस्तों मैं यहाँ पर बैक आ चुका हूँ। फिर दोस्तों अगर आपको स्टोरी में टेक्स्ट ऐड करना है, स्टोरी में टेक्स्ट ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, आपको दोस्तों यहाँ पर ये डबल ए का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे इसमें काफ़ी सारे फॉन्ट भी मिल जाएंगे। दोस्तों आप यहाँ से फॉन्ट भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको स्टोरी में कुछ भी लिखना है दोस्तों आप लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना नाम एंटर कर दिया है। फिर दोस्तों यहाँ पर आप जो है फॉन्ट चेंज कर सकते हैं इसका, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जो भी आपने लिखा है यहाँ पर आ जाएगा। और दोस्तों आप अपने हिसाब से कहीं पर भी इसे एडजस्ट कर सकते हैं एंड आप इसे छोटा बड़ा भी ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों इतना करने के बाद अब आपको इस स्टोरी को कैसे शेयर करना है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा नीचे कोने में ये एरो का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, फिर आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपका स्टोरी आपके इंस्टाग्राम पे शेयर हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अपना इंस्टाग्राम एक बार रिफ्रेंस करता हूँ, ठीक है। आप थोड़ा सा वेट कीजिए। ये देखिए मैंने अपना इंस्टाग्राम यहाँ पर रेफरेंस किया। अब चलिए दोस्तों मैं योर स्टोरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो स्टोरी पोस्ट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी को ऐड कर सकते हो एंड यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। फिर दोस्तों आपके जितने भी फॉलोइंग है उनकी स्टोरी आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। आप देख सकते हो ये मेरे फॉलोइंग है और उन सभी की स्टोरी यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। आपके भी जितने भी फॉलोइंग होंगे उनके सभी की स्टोरी यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। आप किसी की भी स्टोरी देख सकते हो। स्टोरी देखने के लिए आपको क्या करना है, स्टोरी पे आपको क्लिक करना है और स्टोरी यहाँ पर शो करेगा। इस तरह से आप यहाँ से स्टोरी को लाइक कर सकते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पर शेयर का ऑप्शन है, आप अपने फ्रेंड की स्टोरी को यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं जिसे आप शेयर करना चाहते हैं। एंड दोस्तों आप यहाँ से स्टोरी में मैसेज भी कर सकते हो, सेंड मैसेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आप मैसेज में जो भी लिखना चाहते हैं ये आप लिख सकते हैं, ठीक है। और अब दोस्तों मैं बैक आ चुका हूँ। फिर देखिए दोस्तों आपको होम पेज पर काफ़ी सारी पोस्ट वीडियोस आपको मिलेगी, ठीक है। आपके जितने भी फॉलोइंग है उनकी सबकी आपकी पोस्ट यहाँ पर दिखाई देगी। आप दोस्तों यहाँ से पोस्ट को लाइक कर सकते हैं। दो बार आप पोस्ट पे क्लिक करोगे तो पोस्ट लाइक हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों पोस्ट लाइक हो चुका है। एंड दोस्तों यहाँ पर देखिए कमेंट का ऑप्शन है, आप यहाँ से पोस्ट में कमेंट कर सकते हैं जो भी आपको करना है। एंड आपको यहाँ पर काफ़ी सारे इमोजी भी मिल जाएंगे, आप इमोजी भी यहाँ पर दे सकते हो। जैसे यहाँ पर मैंने इमोजी कर दिया है, उसके बाद पोस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और ये इमोजी सेंड हो जाएगा। और जो भी आपको लिखना है ऐसे आप यहाँ से पोस्ट कर सकते हो लिखकर, ठीक है।
और अब दोस्तों मैं बैक आ चुका हूँ। फिर आपको इसमें यहाँ पर देखिए ये शेयर का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आप यहाँ से पोस्ट को शेयर भी कर सकते हो अपने फ्रेंड के साथ, ठीक है। और दोस्तों आप पोस्ट को अपने इंस्टाग्राम पे शेयर भी कर सकते हो, मतलब दोस्तों आप अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पे शेयर भी कर सकते हो किसी भी पोस्ट को या वीडियो को, ठीक है। और आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर ये देख सकते हो सेव का, आप यहाँ से पोस्ट को सेव भी कर सकते हैं जिससे आप बाद में भी देख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर शेयर का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करोगे एंड यहाँ पर देखिए दोस्तों ऐड स्टोरी का ऑप्शन है। अगर आप अपनी स्टोरी पे कोई भी रील वीडियो लगाना चाहते हैं तो आपको ऐड स्टोरी पे क्लिक करना है। यहाँ पर लोडिंग लेगा और ये वेट करना है और यहाँ पर ये ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों आप यहाँ से इसके फ्रेम को ऐसे जूम और जूम आउट कर सकते हैं। और इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा नीचे कोने में ये एरो का, इस पर आपको क्लिक कर देना है, शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर रील वीडियो भी आपके इंस्टाग्राम स्टोरी पे शेयर हो जाएगा, ठीक है। और अब दोस्तों मैं यहाँ पर बैक आ चुका हूँ। फिर आपको यहाँ पर देखें दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर कोने में राइट साइड में आपको मैसेज का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों आप अपने फ्रेंड्स को मैसेज कर सकते हो और आप ये देख सकते हो आपने किन किन बंदों को मैसेज किया है, सभी यहाँ पर शो हो जाएगा। और दोस्तों मैसेज आपको कैसे करना है, जिसको आपको मैसेज करना है उसको आपको ओपन करना है एंड यहाँ पर मैसेज का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और जो भी आपको मैसेज में लिखना है उसको आपको यहाँ पर टाइप करना है और सेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और मैसेज उसके पास सेंड हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप मैसेज कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपको मैसेज को डिलीट करना है, आपको क्या करना है, आपको आपको अपने मैसेज पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसमें अनसेंड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और मैसेज डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों आपको बैक आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें हार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर कोने में, आप देख सकते हैं। आप इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके पोस्ट पर जितने भी लाइक्स आएंगे एंड आपको जो भी बंदे फॉलो करेंगे उनका सभी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं इन बंदों ने मेरी पोस्ट को लाइक कर रखा है एंड मुझे यहाँ पर फॉलो कर रखा है, ये सभी यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। अब आपको सिंपल यहाँ पर होम पेज पर आना है। फिर आपको इसमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा सर्च का, ठीक है। ये देख सकते हो सर्च वाला ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें ट्रेंडिंग पोस्ट मिल जाएगी, ठीक है। जितने भी ट्रेंडिंग पोस्ट है, वीडियो है, सभी यहाँ पर आपको शो हो जाएगी, ठीक है। और आपको इसमें सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो दोस्तों आप यहाँ से किसी को भी सर्च कर सकते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ विराट कोहली, तो जिसका भी आप यूज़र नेम डालोगे, नाम डालोगे तो वही बंदा यहाँ पर आ जाएगा। जैसे देख सकते हो ये मैंने सर्च किया, ये आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। और जिसे आप फॉलो करना चाहते हैं यहाँ पर आपको क्या करना है, फॉलो पे क्लिक करना है, ये दोस्तों उसको फॉलो हो जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों अगर आपको अनफॉलो करना है तो दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे, अनफॉलो पे क्लिक करना है और यहाँ पर ये बंदा अनफॉलो हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से दोस्तों आप फॉलो और अनफॉलो कर सकते हैं। अब आपको सिंपल यहाँ पर बैक आना है। फिर आपको इसमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा प्लस का, ठीक है। आप प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ से आप पोस्ट कर सकते हो आपको इसमें सबसे पहला ऑप्शन मिल जाएगा पोस्ट का। तो दोस्तों अगर आपको अपने इंस्टाग्राम पे कोई भी पोस्ट करना है तो आप यहाँ से पोस्ट कर सकते हो। आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। आपको अपनी गैलरी से जो भी फ़ोटो पोस्ट करना है उसको सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा, ये आपको इस पर क्लिक करना है। आप यहाँ से फ़ोटो का फ्रेम छोटा बड़ा कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, और यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको इसमें नीचे साइड में ये काफ़ी सारे फ़िल्टर मिल जाएंगे। आप यहाँ से फ़ोटो में फ़िल्टर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से देखिए कोई भी फ़िल्टर आप ऐड कर सकते हो। और नीचे एडिट का ऑप्शन है, आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपको ऊपर कॉर्नर में नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आपको ओके कर देना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों राइट ए कैप्शन, दोस्तों आप यहाँ से टाइटल वगैरह लिख सकते हैं, जो भी आपको पोस्ट में लिखना है वो आप यहाँ से लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर लिखता हूँ मैं नाइस फोटो, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर इतना डाल दिया है, आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पर टैग पीपल का ऑप्शन है, आप यहाँ से अपने फ्रेंड्स को फ़ोटो को टैग कर सकते हैं, लोकेशन ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर ऐड रिमाइंडर का ऑप्शन है और यहाँ से आप म्यूजिक भी ऐड कर सकते हो अपनी पोस्ट में। तो ऐड म्यूजिक पे आपको क्लिक करना है, काफ़ी सारे सॉन्ग्स आ जाएंगे। कोई भी सॉन्ग्स आप यहाँ से सेलेक्ट करके आप उस सॉन्ग को अपनी पोस्ट में ऐड कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर देखें दोस्तों शेयर टू फेसबुक। दोस्तों अगर आपका फेसबुक फेसबुक अकाउंट इंस्टाग्राम के साथ लिंक है तो दोस्तों अगर आप इसे ऑन कर दोगे और दोस्तों आप इंस्टाग्राम पे जो भी पोस्ट करोगे वो आपके फेसबुक अकाउंट पे भी शेयर हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको इतना करने के बाद क्या करना है, शेयर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। आपको ऊपर कोने में शेयर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपकी पोस्ट यहाँ पर सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगी। तो दोस्तों आप इस तरह से इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको फिर से प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और दोस्तों अब आपको इसमें दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरी का, आप देख सकते हो यहाँ पर स्टोरी वाला ऑप्शन है, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ से भी अपने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल सकते हो, पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। फिर दोस्तों आपको इसमें तीसरा ऑप्शन मिल जाएगा रील का, ठीक है। आपको रील का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों आप यहाँ से अपने इंस्टाग्राम पे रील वीडियो बना सकते हो। तो आपको रील वीडियो कैसे बनाना है, रील वीडियो बनाने के लिए आपको रील वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपके मोबाइल का कैमरा ओपन हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। और दोस्तों अब आपको वीडियो कैसे रिकॉर्ड करना है, दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें यह कैमरे का ऑप्शन मिल जाएगा, आप देख सकते हो। वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए आपको इस कैमरे वाले ऑप्शन पे प्रेस करके रखना है और आपका वीडियो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको वीडियो रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ, ठीक है।
तो देखिए दोस्तों, आप इस तरह से वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। मैंने आपको वीडियो रिकॉर्ड करके दिखा दिया है। और दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें देखिए इफ़ेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से इफ़ेक्ट ऐड कर सकते हो। देखिए काफ़ी सारे इफ़ेक्ट आपको मिल जाएंगे। उसके बाद आपको इसमें म्यूजिक का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से म्यूजिक लगा सकते हो अपने रील वीडियो में। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी सारे यहाँ पर सॉन्ग आपको मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें यहाँ पर लेंथ का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से लेंथ सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। स्पीड, स्पीड आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको एडिट कवर का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से अपनी रील वीडियो का जो कवर फोटो है उसके आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं और आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड फ्रॉम योर डिवाइस, ठीक है। आप अपनी गैलरी से भी कोई भी कवर फोटो ऐड कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आपको राइट एक कैप्शन का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से रील वीडियो में टाइटल वगैरह लिख सकते हैं, हैश टैग डाल सकते हो, ठीक है। नीचे आपको इसमें टैग पीपल का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से रील को टैग कर सकते हो, लोकेशन ऐड कर सकते हो, ऐड रिमाइंडर का ऑप्शन है और यहाँ पर शेयर टू फेसबुक का भी ऑप्शन है, आप अपने फेसबुक पे भी रील वीडियो को शेयर कर सकते हो, ठीक है। इतना करने के बाद आपको शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और रील वीडियो आपके इंस्टाग्राम पर शेयर हो जाएगी, ठीक है। और दोस्तों अब आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए मैं बैक आ चुका हूँ, मैंने आपको बता दिया कैसे आप इंस्टाग्राम पर रील वीडियो बना सकते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा ये प्लस वाला, फिर से आपको प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको इसमें लास्ट में एक ऑप्शन मिल जाएगा लाइव का। तो दोस्तों आप यहाँ से अपने इंस्टाग्राम पे लाइव आ सकते हैं और इसमें आपको काफ़ी सारे इफेक्ट मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ से इफेक्ट भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। फिर दोस्तों आपको इसमें यहाँ पर दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा रील का, आप देख सकते हो यहाँ पर रील वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आपको रील वीडियो मिल जाएगी। इंस्टाग्राम पे जितनी भी वीडियो है सभी रील वीडियो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। आप यहाँ से रील वीडियो को वॉच कर सकते हो, देख सकते हो और आप यहाँ से रील को लाइक कर सकते हो एंड कमेंट कर सकते हो और शेयर भी कर सकते हो।
हैप्पी बर्थडे बोलना बंद करो, कुछ नया तरीका सीखो। Wishing you many more candles to blow. मैं दुआ करता हूँ ये दिन बार बार आए। Have a great birthday.
अब दोस्तों आपको यहाँ पर प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, नीचे कोने में आपको प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है।
आपका जन्मदिन अच्छा हो। Wishing you a wonderful birthday. आपको शानदार जन्मदिन की शुभकामनाएं।
जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर देखें दोस्तों आपको इसमें पोस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से पोस्ट देख सकते हो आपने अपने इंस्टाग्राम पे कितनी पोस्ट की है। जैसे यहाँ पर देख सकते हो मैंने अपने इंस्टाग्राम पे 25 पोस्ट की है और वही यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। फिर आपको इसमें यहाँ पर फॉलोअर्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपके कितने फॉलोअर्स है वो आपको शो हो जाएंगे। फिर यहाँ पर आपको फॉलोइंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपके कितने फॉलोइंग है वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, ठीक है।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें देखिए एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और इसमें आपको एडिट पिक्चर और अवतार का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों आप अपना प्रोफाइल पिक्चर चेंज कर सकते हो। कैसे चेंज करना है, इसमें आपको new profile new profile picture का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। वहाँ से आप कोई भी फोटो सेलेक्ट करके अपना प्रोफाइल पिक्चर चेंज कर सकते हो, उस पर अपलोड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको नेम का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से अपना नेम चेंज कर सकते हो। फिर आपको इसमें यूज़र नेम का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से दोस्तों आप अपने इंस्टाग्राम का यूज़र नेम चेंज कर सकते हो। बायो का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इसमें कुछ भी लिख सकते हैं अपने बारे में। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको ये देखिए लिंक्स का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ से लिंक डाल सकते हो, अगर आपका कोई भी पेज है या फिर यूट्यूब चैनल है आप उसका लिंक डाल सकते हो। एंड दोस्तों आप यहाँ से अपना जेंडर चेंज कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पर देखिए पेज का ऑप्शन है, यहाँ से आप फेसबुक सॉरी गाइस यहाँ पर पेज के साथ आप कनेक्ट कर सकते हो और यहाँ पर कैटेगरी आप चेंज कर सकते हो। वीडियो क्रिएटर है अभी मेरा, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर डन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इतना आप काम यहाँ पर कर सकते हो, काफ़ी सारे ऑप्शन है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए शेयर प्रोफाइल का ऑप्शन है, यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल को शेयर कर सकते हो। देखिए शेयर प्रोफाइल पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों देखिए इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर शेयर प्रोफाइल का ऑप्शन है और कॉपी लिंक का ऑप्शन है, तो दोस्तों आप यहाँ से अपने लिंक को कॉपी करके शेयर कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको हाईलाइट शो हो जाएगी, जो हाईलाइट स्टोरी है वो आपको दिखाई देगी और आपने अपने इंस्टाग्राम पे कितनी पोस्ट की है यहाँ पर आपको दिखाई देगी, ठीक है। फिर आपको इसमें रील का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से अपने रील वीडियो को देख सकते हो, आपने अपने इंस्टाग्राम पे कितनी रील वीडियो को अपलोड किया है, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए ऊपर यहाँ पर एक थ्री लाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इसमें सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन का ऑप्शन है और यहाँ पर अकाउंट सेंटर का ऑप्शन है। अकाउंट सेंटर पे आप क्लिक करोगे तो ये लोडिंग लेगा और आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। फिर आपको इसमें पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से पासवर्ड चेंज कर सकते हो। ये देखिए चेंज पासवर्ड का ऑप्शन है, आप यहाँ से अपने इंस्टाग्राम का पासवर्ड चेंज कर सकते हो। इसी तरह से इसमें और भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें यहाँ पर देखिए अकाउंट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो ये लोडिंग लेगा, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से आप और भी अकाउंट ऐड कर सकते हो अपने इंस्टाग्राम के साथ, जैसे मैंने यहाँ पर फेसबुक अकाउंट को ऐड किया हुआ है, देख देख सकते हो यहाँ पर ये इंस्टाग्राम अकाउंट है और फेसबुक अकाउंट को मैंने ऐड कर रखा है, ठीक है। फिर आपको इसमें पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करोगे, यहाँ से आप अपनी पर्सनल डिटेल्स देख सकते हो, जैसे आपका कॉन्टैक्ट इन्फो, ठीक है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर आइडेंटिटी कन्फर्मेशन और यह सभी आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। अब आपको सिंपली बैक आ जाना है और यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और इसमें देखिए दोस्तों आपको क्या करना है और स्क्रॉल डाउन करना है।
स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको इसमें ब्लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करोगे, आपने कितने बंदों को ब्लॉक कर रखा है यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। यहाँ से आप उनको अनब्लॉक भी कर सकते हो अनब्लॉक पे क्लिक करके, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ से देख पाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है, ये देखिए इसी तरह से इसमें और भी काफ़ी सारे ऑप्शन है और इसमें आपको हेल्प का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको इंस्टाग्राम से कोई हेल्प चाहिए तो आप यहाँ से हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप इंस्टाग्राम को चला चला सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है। और दोस्तों होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.